ओम शान्ती आज 12 जन्वरी 2022 आज की मुर्ली से जो बाबा हमें गुन सिखा रहे हैं वो है क्यान का आत्मा सतो गुनी है सतो गुन में सबसे पहला गुन क्यान का है क्यान अर्थात समझ अंडर्स्टैंडिंग कोई भी कार्य हम करते हैं उसकी अगर हमें समझ है तो उसको हम सफलता पूर्वक कर सकते हैं ग्यान अर्थात समझ हर एक के पास है लेकिन उसको समय पर प्रयोग करना महतोपूर्ण है जितना हम ग्यान को सही समय पर प्रयोग करते हैं उसके उतनी जादा बेनिफिट्स हम ले सकते हैं जैसे कि हम रास्ते से चल कर जा रहे हैं और सामने एक पत्थर है और उसको हमने देखा और समझ लिया तो उसके हम चोट नहीं खाएंगे लेकिन अगर हम देखते नहीं है इगनौर करते हैं तो उसकी चोट हमें लग सकती है इसी तरह से कोई भी कारे हम कर रहे हैं उसमें अगर हमें समझ है तो हम ठोकर नहीं खाते हैं संबंदों में व्यवहार में या कोई भी परिस्थती में अगर हम उसको समझ करके कारे करते हैं तो हम conflict से बच जाते हैं, अपनी energy भी save करते हैं और सफलता भी प्राप्त करते हैं, इसलिए कहा जाता है ज्यान प्रकाश है, रोश्नी है, रोश्नी में हर चीज सपस्ट नजर आती है और इसी तरह से समझ है वहाँ पर हमें हर परस्ति भी अच्छी तरह से समझ आती है, तो ज जानना और दूसरा होता है मानना और तीसरा है उस पर चलना, तो जब information है हमारे सारी संसार में सब के पास, लेकिन उनको जब तक हम समझेंगे नहीं, मानेंगे नहीं और उसको practice में नहीं लाएंगे, तब तक उसका benefit नहीं ले सकते हैं, परस्तती के समय पर हम देखते हैं, थोड़ी सी नासमझी या misunderstanding के कारण से हम कई प्रकार के समस्याइं create कर लेते हैं, उन समस्याओं से हमें अगर पार होना है और अगर हम उन समस्याइं create ही नहों, उस पर ध्यान रखना है, तो हमें अपनी समझ का यानि ज्यान का प्रियोग करना है, समय पर प्रियोग करना महत पूर्ण है, समय के बाद अगर वो बात स्मृती में भी आती है, तो नुकसान तो हो ही जाता है, उस नुकसान से अगर हमें बचना है, तो हमें अवेर रहना होगा, चागरत रहना होगा, और इसके लिए अपने मन को शांत रखना बहुत सरूरी है, जितना हमारा मन शांत होग हम अंतर्मुख होंगे, हमारा मनन श्रेष्ट होगा, शुद्ध होगा, उतना हम परसुतियों को सहीरिती से समझ पाएंगे boiling water में जैसे हम अपनी image नहीं देख सकते हैं, running water में भी image नहीं देख सकते हैं लेकिन still water में दे सकते हैं, इसी तरह से हमारा स्थिर मन होगा, तो हम अपने अंदर के ज्ञान को प्रयोग में सहीरिती से ला सकते हैं आज का दिवस अपने मन को स्थिर रख करके, हर एक परस्तिती को समझ करके उसका रिस्पॉंट करे, ओम श्यांति झाल